अर बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बहराईज की जहां जंगल का राजा कहे जाने वाला टाइगर नदी की बाढ़ में फस गया साढ़े चार घंटे तक इस्पिसल टाइगर्स प्रोटेक्शन फोर्स और बन विहाग की जहोजहत के बाढ़ टाइगर को नदी में बने टीले तक किसी तरह पहुँचाया गया तब उसकी जान बची नेपाल के पहाडों पर भारी वर्सा के कारण कतर्निया घाट के समीब भरही गिरुआ में पानी काफी वड़ गया है और यह नदी नेपाली नदी कौडियाली से जुड़ी हुई है इसलिए बाग का बस नदी में नहीं चल पा रहा था वह तैर कर नदी पार करने के चक्कर में नदी में फस गया प्रभागी वनाधिकारी कतर्निया घाट आके इस बधावन ने बताया कि उन्हें 11 बदे सूचना मिली कि एक टाइगर नदी में फसा हुआ है तो उन्होंने तुरंत ह्टी पीफ की टीम के मुखिया अब्दुल सलाम को फरन ही मौके पर भेज दिया उन्होंने ड्रोन से टाइगर के स्थिती का पता लगाया और नाव लगा कर टाइगर को रेट के मैदान की तरफ ले जाने की कोसिस की गए लेकिन नदी में पानी ज्यादा और बहाव तेज होने की कारण काम्याबी नहीं मिल पा रही थी तब कतर्यागाट के रेंजर राम कुमार ने सिचाई विभाग से संपर कर चौधरी चरण सिंग बैरास के तावे बंद करा दी और तब नदी का पानी और करंट कम हुआ तब जाकर कुछ सफलता मिल सके टाइगर के इस पूरे रेस्क्यू ओपरेशन को खुद प्रभागी वनादिकाई कतर्यागाट आकाज पधावन एलीट कर रहे थे और उन्हें भी करमचारियों को निर्देश देने के लिए घुटने घुटने पानी में जाना पड़ा आपको बताते चले के कतर्यागाट वन्यजीप प्रभाग 550 वरगे किलोमीटर में फैला हुआ है जिसमें लगबग इस वक्त 30 टाइगर यहां निवास करते हैं वन विभाग एक एक टाइगर की मॉनिट्रिंग भी करता है इस टाइगर के रिस्क्यू आपरेशन में विभाग को इतनी जहोजहत इसलिए भी करने पड़ी क्योंकि बैराज के पास जी जगह पर यह टाइगर फसा था वहां पर थोड़ी सी भी चुक हो जाती तो या तो टाइगर ने पास चला जाता या लखेम पूर की ओर निकल जा पर दो की बाग को कतरनिया घाट के कोर्ट जोन में ही पहुचा दिया गया है विराट 24 के लिए बहराई से सहनवाज खान की रिपोर्ट अ कि आप कि आप कि आप कि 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 आपके लेकिन सामने की कटना है ना यह होते हुए उदर से बैराज से कितना नीचे आकि इस तरफ को कटा है वह जो सिल्क रिजेक्टर है वो दिख रहा है पानी से पानी से गन्ने में जाते देखा आप को आप रहा है तो इसी पार होते है अच्छा क्या नाम बताए तो नाम बताए तो नाम एक समसेरा समसेर समसेर कहां रहने वाला वो आपका जनम असोख इनके तो सब्सक्राइब